Hello everyone, welcome to Magnet Brains IIT JEE and NEET platform. Magnet Brains अकेला एक ऐसा प्लेटफॉर्म जो कंप्लीट एनसीईआरटी बुक, एनसीईआरटी एग्जाम्पलर और बेस्ट पब्लिशर्स की बुक, कंप्लीट थ्योरी और कंप्लीट Numericals के साथ आपको प्रोवाइड करते हैं। इसी के साथ एक स्टेप आगे बढ़ते हुए magnet brains IIT JEE और NEET प्लेटफॉर्म पे आपको कंप्लीट तैयारी कराई जा रही है फाउंडेशन की। तो यस, आपके अपने अभिषेक कुमार चौहान सर, मतलब मेरा नाम, मैं आपको तैयारी करवा रहा हूं यहाँ पे मैथमेटिक्स फाउंडेशन की। और आप लोगों से उम्मीद करता हूं कि आप लोगों ने इस वीडियो को सुनने से पहले कंप्लीट फाउंडेशन मैथमेटिक्स का ओवरव्यू वीडियो वॉच किया होगा। और यह भी उम्मीद करता हूं कि आप लोगों को ये सवाल अगर मन में आ रहा है कि फाउंडेशन क्यों, तो आपने मेरी वो उस वीडियो को भी वॉच किया होगा, वाई फाउंडेशन या what is foundation. तो फाउंडेशन क्या है, इस वीडियो को आप वॉच करना ना भूलिएगा, जहां पे मैंने आपको कंप्लीट तरीके से बहुत अच्छे तरीके से गाइड किया कि फाउंडेशन हमारे लाइफ में क्यों ज़रूरी है और इस चीज़ को, मैथमेटिक्स को, फाउंडेशन पार्ट को पढ़ने की क्या ज़रूरत है। तो इस चीज़ का अगर आप अच्छे से मीनिंग समझ गए, मैं ऐसा बोलूँगा कि इसका आगे लाइफ में सार समझ गए, तो इस वीडियो को, इस वीडियो से आगे आने वाली वीडियोस को आप पूरा वॉच करते रहिए, क्योंकि लाइफ में हमें भिड़ना है बहुत सारे कॉम्पिटिटिव एग्जाम से, और उन कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में टॉप करने के लिए ज़रूरी है आपको फाउंडेशन अच्छा करने की। चलिए तो शुरुआत करते हैं हम इस वीडियो की। इस वीडियो में फाइनली हम क्या कर रहे हैं, तो इस वीडियो में हम लोग पहला चैप्टर शुरुआत कर रहे हैं फाउंडेशन कोर्स में, और वो है हमारा number system. अब इस वीडियो में मैं आपको दे रहा हूं वो सारी टर्मिनोलॉजी जो आपको अपने ध्यान में रखनी है, आपको अपने जहन में रखनी है, आपको हमेशा याद रखनी है, क्योंकि हायर क्लासेस में कहीं ना कहीं ये टर्मिनोलॉजी आपके हर थोड़े से दूरी पे चलने के बाद आपके साथ ये टर्म्स टकराने वाले हैं। तो यस, जैसे जैसे आप maths की बुक उठाएंगे और जैसे जैसे आप हायर क्लासेस में जाएंगे और जैसे जैसे आप कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में मैथमेटिक्स में फाइट करेंगे, तो आपका जो सबसे पहला चैप्टर हमेशा होगा वो होगा number system. और number system में आप लोगों को वो क्या-क्या टर्म्स याद रखनी है उस पे है ये सारी वीडियो, ठीक है। तो पूरी वीडियो को बहुत अच्छे से सुनिएगा, बहुत अच्छे से समझिएगा, ठीक है, और इन टर्म्स को अपनी कॉपी में नोट करते चलिएगा। प्रॉपर तरीके से आपको डेफिनेशन दूंगा, प्रॉपर तरीके से आपको नोट्स बनवाऊंगा यहां पर, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम इस वीडियो को। तो इस वीडियो में सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं कि जब आप magnet brains के प्लेटफॉर्म पे जुड़े हैं तो यहां पर आपको क्या-क्या चीज़ें मिलने वाली हैं, कैसे आपको फाउंडेशन का पार्ट में हम क्या-क्या चीज़ें कैसे कवर अप करेंगे। तो सबसे पहले तो आप वो चीज़ को समझ लीजिए कि हम लोग किस मॉड्यूल को फॉलो कर रहे हैं।
ये मॉड्यूल में जो पहला पॉइंट आपको यहाँ दिख रहा है वो है प्रॉपर तरीके से टॉपिक वाइज एक्सप्लेनेशन वीडियोस आपको मिलती रहेंगी। मतलब जैसे आप ये वीडियो देख रहे हैं तो एक प्रॉपर तरीके से जो एक्सप्लेन करने का तरीका है, एक्सप्लेन करते हुए चलना है, हर चीज़ की एक थ्योरी आपको देनी है, तो एक प्रॉपर एक्सप्लेनेशन हर जगह आपको मिलने वाला है। ठीक है, उसके बाद हर एक्सप्लेनेशन के साथ उस पे बेस्ड डीपीपीज आपको प्रोवाइड होंगी, तो डेली प्रैक्टिस प्रॉब्लम्स की पीडीएफ लिंक्स आपको अवेलेबल रहेंगी। आपको सिंपल विजिट करना है www.magnetbrains.com पे और यहाँ पे आपको सारी पीडीएफ्स अवेलेबल हैं। ठीक है, daily practice problem solution videos, अब क्योंकि आपको सवाल दिए हैं, आपको घर पे सॉल्व करने के लिए क्वेश्चंस दिए हैं, आपको डेली प्रैक्टिस के लिए पेपर्स दिए हैं, तो डेफिनेटली उसका सॉल्यूशन भी हमें आपको प्रोवाइड करना है, तो वो सॉल्यूशन आपका दूसरे दिन आपको डेफिनेटली मिल जाएगा। तो इस चीज़ का आपसे वादा करता हूं कि जिस दिन आप थ्योरी पढ़ रहे हैं, जिस दिन आप डीपीपी सॉल्व कर रहे हैं, उनके सॉल्यूशंस आपको दूसरे दिन या उसी दिन शाम को आपको अपलोड करवा दिए जाएंगे। इसी के साथ में chapter wise MCQs 500 plus questions आपको यहाँ प्रोवाइड किए जाएंगे। यस, आपको एमसीक्यूज भी प्रोवाइड होंगे। ठीक है, डाउट सॉल्विंग सेशंस यहाँ पे रखे जाएंगे, क्योंकि कॉमन सी बात है, आप जब पढ़ाई करेंगे, आप जब मेहनत करेंगे तो कुछ डाउट्स आपके भी मन में आ रहे होंगे जो आपको पूछने होंगे, और इसके लिए आपको कुछ नहीं करना, सिंपल डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाना है और वहां पे एक डाउट बॉक्स आप लोगों के लिए है, उस लिंक को आप जब क्लिक करेंगे आप अपने डाउट्स वहां पे डाल सकते हैं। तो उन डाउट्स को पिकअप किया जाएगा, पिक करके जो भी बेस्ट डाउट्स हैं, जो भी अच्छे डाउट्स हैं, जो कि क्लियर करने चाहिए और जो रियल डाउट्स हैं, उन डाउट्स के ऊपर बेस्ड हम लोग आएंगे लाइव आपके साथ। तो डाउट सॉल्विंग सेशंस रखे जाएंगे जो वीक में कहीं ना कहीं एक बार या आपको मंथ में मैं ऐसा कहूँ दो से तीन बार डेफिनेटली मिलने वाले हैं। तो डाउट सॉल्विंग सेशंस भी हमारे यहाँ होंगे। वीकली टेस्ट पेपर्स आपको दिए जाएंगे। यस, हर वीक में आपको यहाँ पे टेस्ट पेपर्स अवेलेबल होंगे। Guidance about the paper pattern, जिस भी तरह के एग्जाम्स होने वाले हैं उनमें क्या पेपर पैटर्न फॉलो होता है, कैसे आपको अपना स्ट्रेस अगर आप फील कर रहे हैं, आपको ऐसा लग रहा है कि नहीं बहुत मुश्किल है या हम तैयारी नहीं कर पा रहे या कैसे करें, कैसे चीज़ों को मैनेज करें, तो डेफिनेटली इस पे भी हम आपकी हेल्प करेंगे। इसी के साथ में ऑफिशियल नोटिफिकेशन रिलेटेड अगर कुछ भी न्यूज़ आती है तो पहला अपडेशन आपको magnet brains IIT JEE NEET platform पे मिलेगा। Chapter wise one shot revisions आपको यहाँ पे दिए जाएंगे। जैसे अब मैं आपको number system करवा रहा हूँ, ये वीडियो जो आप वॉच कर रहे हैं ये number system है, वो भी टर्मिनोलॉजी बेस्ड। इन सब वीडियोस की, मतलब हो सकता है ये तीन से चार वीडियोस बने, तो इन वीडियोस का एक वन शॉट वीडियो भी आपके लिए मैं जल्दी से जल्दी रिलीज करूंगा।
इसी के साथ में ऑनलाइन टेस्ट सीरीज यहाँ पर आप लोगों को इजीली अवेलेबल है। चलिए ज़्यादा टाइम आपका ना लेते हुए हम लोग शुरुआत करते हैं अपने वीडियो की। तो इस वीडियो में हम लोग फाइनली आ जाते हैं अपने चैप्टर number system पे, और आप जैसे ही number system चैप्टर को देखते हैं तो सबसे पहली चीज़ जो आप सिक्स्थ क्लास से पढ़ते हुए आ रहे हैं, यस सिक्स्थ क्लास से, वो वर्ड आपको मिल रहा है यहाँ पे नेचुरल नंबर्स। तो आप देख रहे हैं यहाँ पे नेचुरल नंबर्स क्या होते हैं, ठीक है। तो अगर हम बात करें नेचुरल नंबर्स की, तो सिंपल नेचुरल नंबर्स का मतलब जिसको मैं फिजिकली देख सकता हूं, ऐसे नंबर्स जिनकी मैं काउंटिंग कर सकता हूं, ऐसे ऑब्जेक्ट जो मेरे सामने रखे हैं जिनकी मैं प्रॉपर तरीके से काउंटिंग कर पा रहा हूं। जैसे अगर मैं आपसे पूछूं कि आपके रूम में कितने फैन लगे हैं या आपके स्कूल में कितने स्टूडेंट्स हैं, तो डेफिनेटली आप चीज़ों की काउंटिंग करके मुझे बता सकते हैं। तो नेचुरल नंबर्स उन्हीं को कहते हैं जो कि आप काउंट कर सकें, जो ऑब्जेक्ट फिजिकली नेचुरली आपके सामने अवेलेबल हैं, ठीक है। जब हमारी काउंटिंग वन से स्टार्ट होती है और ये काउंटिंग करते हुए जब हम आगे चलते हैं तो one two three four five and so on. जब मैं इस चीज का जवाब देता हूं कि यस, जो चीज मुझे सामने से दिख रही है वो वन है, ठीक है। ऐसा नहीं होता कि हम किसी चीज को एज्यूम कर लेते हैं और उसको नंबर वन दे देते हैं, ऐसा नहीं है। वन हमेशा हम बचपन से क्या समझते आ रहे हैं, वन उसी को बोलना है जो ऑब्जेक्ट हमारे सामने अवेलेबल है, जो फिजिकली दिख रहा है। तो यहाँ पे नेचुरल नंबर्स को हमेशा याद रखिएगा कि नेचुरल नंबर्स वो सारे नंबर्स होते हैं जो काउंटेबल होते हैं, मतलब जिनकी काउंटिंग की जा सकती है। तो ऑल द काउंटिंग नंबर्स मैं अंडरलाइन करता जा रहा हूं उन सब खास चीजों को जो कि मुझे यहाँ पे लगता है आप लोगों की कॉपी में एक प्रॉपर डेफिनेशन होनी चाहिए। तो all counting numbers are natural numbers, the set of the numbers are represented by N. ये चीज बहुत ध्यान रखिएगा कि हमें एक काउंटिंग नंबर्स को जब बताना होता है, हमें ये बताना होता है कि काउंटिंग नंबर्स क्या हैं, तो हम लोग हमेशा किससे बताएंगे, तो आप लोग हमेशा बताएंगे कैपिटल एन के हेल्प से। और इसी एन का यूज करते हैं हम किसको बताने के लिए, नेचुरल नंबर्स को एक्सप्लेन करने के लिए, नेचुरल नंबर्स को दिखाने के लिए। तो N always represent natural numbers, हम कहते हैं कि नेचुरल नंबर्स ग्रुप है सारे उन नंबर्स का जो काउंट हो सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे पूरा एक बड़ा ग्रुप बन के आएगा। तो N represents the natural numbers, इस चीज को आप अपने जहन में हमेशा याद रखिएगा। यहां पर एन को मैं डाल देता हूं एक बॉक्स के अंदर, ठीक है। तो N is the set of natural numbers, ये एक पूरा ग्रुप है, ठीक है। ये जो वर्ड सेट यूज किया है, मैं आपको बताऊं कि आगे आपके और चैप्टर्स हैं जब हम फॉलो करते हुए चलेंगे तो यहाँ पे मैं आपको फाउंडेशन में सेट्स भी सिखाऊंगा कि सेट वर्ड अपने आप में एक बहुत बड़ी मैथमेटिक्स है, तो इसको हम समझेंगे, ठीक है। अभी आप ये समझिए Group of numbers, group of counting numbers को हम नेचुरल नंबर्स कहते हैं। चलिए मूव करते हैं वर्ड होल नंबर्स की तरफ। होल नंबर्स किनको कहा जाता है? तो बहुत क्लियर रहिएगा कि जब सारे काउंटिंग नंबर्स के साथ, अब काउंटिंग नंबर्स आप 1 2 3 4 5 6 को कह रहे हैं, जो मैंने यहां रेड पेन से लिखा है, इन्हीं काउंटिंग नंबर्स में जब हम जीरो का इंक्लूजन कर देते हैं, मतलब जीरो को इंक्लूड कर देते हैं, सर प्रैक्टिकल लाइफ में ये कहाँ यूज होता है? तो भाई प्रैक्टिकल लाइफ में अगर मैं आपको एक छोटा सा एग्जांपल दूं तो आपने अपने ज्योमेट्री के अंदर, या मैं आपको सिंपल ऐसा बोलूं कि जब भी आपने कोई स्केल देखा होगा, स्केल पे अगर मैं आपको लाइन ड्रॉ करने को बोलूं तो आप लाइन कैसे ड्रॉ करेंगे? आप जीरो को पिक करेंगे और जीरो इनिशियल स्टार्टिंग पॉइंट होगा। तो 0 1 2 3, जैसे मैंने बोला 5 सेंटीमीटर की लाइन ड्रॉ करिए, तो आप एक रूलर रखेंगे और रूलर रख के आप जीरो को भी काउंट करेंगे। अगर मैं बोलूं तो ये 0 1 2 3 4 और 4 सेंटीमीटर की लाइन क्या है, तो आप दो डॉट मार्क करेंगे और इसके बीच में आप लाइन ड्रॉ कर देंगे और आप कहेंगे सर 0 से लेके 4 तक की ये जो लाइन है, ठीक है, 0 से लेके 4 तक की ये जो लाइन है ये टोटल 4 सेंटीमीटर है। This is 1 centimetre, this is 2 centimetre, this is 3 centimetre, this is 4 centimetre. तो आपने क्या किया, आपने नेचुरल नंबर्स के साथ 0 को भी इंक्लूड कर लिया। तो जैसे ही मैंने 0 को इंक्लूड किया तो 0 1 2 3 4, यहां पे अब मेरी जो काउंटिंग है तो काउंटिंग नंबर्स के साथ क्योंकि 0 भी इंक्लूड हो गया तो ऐसे नंबर्स को हम होल नंबर्स कहेंगे। क्लियर है ये चीज? तो all counting numbers together with zero, आप देख रहे हैं सारे काउंटिंग नंबर्स जब जीरो के साथ बोले जाएं तो यहां पर इस तरह के एक ग्रुप को हम लोग डिनोट करेंगे W से। तो हमेशा याद रखिए कि W जो लेटर है ये कैपिटल लेटर यूज होता है मैथमेटिक्स के अंदर, कैपिटल लेटर W use होता है मैथमेटिक्स के अंदर, किसको बताने के लिए? होल नंबर्स को बताने के लिए। और होल नंबर्स पूरा एक ग्रुप है किसका? सारे काउंटिंग नंबर्स का, सारे काउंटिंग नंबर्स का जब उनके साथ जीरो को भी इंक्लूड कर दिया जाए तो zero with all counting numbers, with all counting numbers. जैसे जैसे मैं आपको पढ़ाता जा रहा हूं, वीडियो को साथ साथ पॉज करते जाइए, मेरे पीछे लिखे हुए नोट्स को प्रॉपर तरीके से कॉपी में नोट करते जाइए। जिस चीज़ को मैंने अलग कलर पेन से दिखाया है इसी तरीके से आप भी अपनी कॉपी में एक प्रॉपर अगर नोट्स बनाते हुए चलेंगे, ब्लैक पेन पेंसिल का यूज़ करते हुए चलेंगे तो आपके नोट्स बहुत ज़ोरदार और बहुत प्यारे बन जाएंगे। जब आप आएंगे आईआईटी की तैयारी के लिए, क्योंकि मैथमेटिक्स कहीं ना कहीं आपके इंजीनियरिंग में आपको हेल्प करनी पड़ेगी करेगा, ठीक है, तो ये मैथमेटिक्स की जब आप तैयारी करेंगे higher exams, higher competitive exams में, तो वहां पे आपके पास एक प्रॉपर नोट्स बने हुए होंगे।
क्लियर है ये चीज? चलिए कमेंट बॉक्स में साथ साथ बताते जाइए कि आपको यहाँ पे नेचुरल नंबर्स और होल नंबर्स इस स्लाइड में समझ आ गया, एकदम क्लियर है। मूव करते हैं हम आगे, तो नेक्स्ट पार्ट क्या, तो नेक्स्ट पार्ट को देखिएगा। नेक्स्ट स्लाइड में मैं आप लोगों को यहाँ पे जो दिखा रहा हूं वो है इंटीजर्स। और वर्ड इंटीजर्स आपको इंट्रोड्यूस करवाया गया था जब आप थे एट्थ क्लास में मेरे ख्याल से, या सेवेंथ क्लास में, सेवेंथ क्लास में थे आप जब आपको फर्स्ट टाइम इंटीजर्स इंट्रोड्यूस कराए गए थे। तो आपको सिक्स्थ क्लास में नेचुरल नंबर्स इंट्रोड्यूस कराए गए थे, सेवेंथ क्लास में आपको होल नंबर्स इंट्रोड्यूस कराए गए थे, और इसी के साथ में क्योंकि आप नेचुरल होल नंबर्स पढ़ चुके थे तो आपको एट्थ क्लास में या सेवेंथ क्लास में, सेवेंथ क्लास में आपको इंटीजर्स इंट्रोड्यूस करवा दिए गए थे। अब ये जो वर्ड है इंटीजर्स, इंटीजर्स कहाँ यूज होता है और इंटीजर्स का मतलब क्या होता है? तो इंटीजर्स बेसिकली एक पूरा ग्रुप है। किसका ग्रुप है? तो इंटीजर्स एक पूरा ग्रुप है। किस चीज का? तो यहां पे जब सारे काउंटिंग नंबर्स, इधर मैं लिख देता हूं, जब सारे काउंटिंग नंबर्स, ठीक है, और जीरो, और इसी के साथ में जब इन काउंटिंग नंबर्स का positive, sorry negative part include किया जाता है, मतलब काउंटिंग नंबर्स के साथ जब इनका नेगेटिव पार्ट इंक्लूड किया जाता है। अब नेगेटिव पार्ट का मतलब क्या? तो देखिएगा काउंटिंग नंबर्स हम बोलते हैं वन, टू, थ्री, फोर, फाइव, जो फिजिकली ऑब्जेक्ट मेरे सामने जिनको मैं काउंट कर पा रहा हूं, उनका नेगेटिव पार्ट, मतलब उन नंबर्स का, उन पॉजिटिव नंबर्स का नेगेटिव पार्ट, मतलब जब मैं वन बोलूं तो वन का नेगेटिव है minus one, minus two, minus three, minus four, minus five. और इनके साथ जब मैं जीरो को भी अपनी काउंटिंग में ले लूं, ठीक है, तो एक पूरा जब मैं ग्रुप देखता हूं किन किन का, सारे पॉजिटिव नंबर्स का, ठीक है, सारे काउंटिंग नंबर्स का, उनके नेगेटिव पार्ट का और जीरो का। जैसे मैं जीरो बोलता हूं तो हम यहाँ पे ये भी बोल सकते हैं कि सारे नेचुरल नंबर्स, होल नंबर्स और इसके साथ negative part of the natural numbers. आप कैसे भी चीजों को समझ सकते हैं। तो यहाँ पे वही चीज यहाँ पे इंटीजर्स में आपको समझाई गई है, ऑल नेचुरल नंबर्स, ठीक है, देखिए मैं अंडरलाइन भी करता हुआ चलता हूं, तो सारे नेचुरल नंबर्स, जीरो और उनका नेगेटिव पार्ट मिलके एक पूरा ग्रुप बनाता है, सेट बनाता है, जिसको हम बोलते हैं finally integers. The set of this numbers are denoted by Z. सबसे इंपॉर्टेंट याद रखने वाली बात वो ये है कि कैपिटल Z का यूज किया जाता है इंटीजर्स को रिप्रेजेंट करने के लिए।
पीछे आपने समझा नेचुरल नंबर्स के लिए हम लोग एन का यूज करते हैं, होल नंबर्स के लिए हम डब्ल्यू का यूज करते हैं और इंटीजर्स के लिए हम लोग यूज करते हैं कैपिटल जेड या मैं बोलूंगा कैपिटल आई का भी। तो यहाँ पे Z और I letter जो कैपिटल लेटर्स हैं इनका मैथमेटिक्स में यूज किया जाता है जब मुझे किसी इंटीजर्स को एक्सप्लेन करना पड़ता है। तो इन तीन बातों से, मेरी इन तीन बातों से आपको ये समझ आया, अगर मैं एक पूरी ब्लैंक शीट ले लेता हूं कि भाई सबसे पहले तो हमने पढ़े नेचुरल नंबर्स, नेचुरल नंबर्स के बाद हमने पढ़ा होल नंबर्स, होल नंबर्स के बाद हमने पढ़े हैं यहां पर इंटीजर्स। तो ये चीज आपको समझ आ रही है। चलिए यहां पे हम एक काम करते हैं कि प्रॉपर तरीके से अगर मैं आपको बताऊं कि ये पूरा जो ग्रुप था, ये पूरा ग्रुप था आपका नेचुरल नंबर्स का, तो यहां पे हम लिख देते हैं कैपिटल एन को, ठीक है। बाकी चीजें हम कर देते हैं यहां पे डिलीट। चलिए एक काम करते हैं, फिर से सर्कल को ड्रॉ कर लेते हैं। यहां पर हम ले लेते हैं इस तरीके से अंदर नेचुरल नंबर्स, ठीक है। और नेचुरल नंबर्स को हम यहाँ पे दिखाते हैं रेड पेन से। तो ये पूरा जो ग्रुप है ये नेचुरल नंबर्स का सेट है, ठीक है। ये नेचुरल नंबर्स के साथ जब होल नंबर्स को भी इंक्लूड किया जाता है, मतलब जीरो भी इंक्लूड कर लिया जाता है, तो ये पूरे बनते हैं होल नंबर्स। और होल नंबर्स नेचुरल नंबर्स मिलके, जीरो मिलके एक पूरा ग्रुप बना रहा है आपका, वो बना रहा है Z, कैपिटल Z मतलब इंटीजर्स। तो ये चीज हमें यहाँ पर बहुत अच्छे से चीज समझ आ गई होगी कि कैपिटल लेटर्स का क्या यूज हो रहा है, क्योंकि जब आप पढ़ेंगे सेट्स तो वहां पे इन कैपिटल लेटर्स का बहुत यूज होने वाला है। क्लियर है? तो मैथमेटिक्स में छोटे लेटर्स जो होते हैं अल्फाबेट्स ए से लेके जेड तक, उनका यूज करते हैं हम किसी नंबर को एज्यूम करने के लिए, जिनको हम वेरिएबल्स कहते हैं। लेकिन जब हम कैपिटल लेटर्स का यूज करते हैं तो ये किसी चीज को रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है। N stands for natural number, W stands for whole numbers, Z stands for integers. Clear है ये चीज? चलिए तो आ जाते हैं वापस हम किस पे, तो हम आ जाते हैं अपनी इसी बात पे कि इंटीजर्स के बारे में हम यहाँ पे पढ़ रहे थे। तो Z और I का यूज किया जाता है और Z पूरे group of natural numbers, zero और negative part of natural numbers को रिप्रेजेंट कर रहा है। बहुत क्लियर है यहाँ से ये चीजें। इंटीजर्स के अपने आप में कुछ प्रॉपर्टीज होती हैं, तो इसको आप अपनी कॉपी में नोट कर लीजिए। पहली property, the number that is exactly opposite in sign to an integer m and equidistant from zero on a number line is minus m. क्या बोला इस पहले पॉइंट में? तो आप लोगों ने सिक्स्थ क्लास सेवेंथ क्लास में नंबर लाइन पढ़ी थी, जब आपने नेचुरल नंबर्स होल नंबर्स सीखे थे, और जैसे ही आप इंटीजर्स पे आए थे तो आपने प्रॉपर एक नंबर लाइन के बारे में चीजों को समझा था। वापस आ जाते हैं हम अपनी एक शीट के ऊपर, ठीक है। तो एक शीट और ले लेते हैं। यहां पे आप चीज को समझिएगा कि मान लीजिए ये आपकी एक नंबर लाइन है, ठीक है, नंबर लाइन के दोनों एंड पे एरोहेड, एरोहेड ये बताता है कि मैं इस नंबर लाइन को कितना भी एक्सटेंड कर सकता हूं, ठीक है। अब ये नंबर लाइन यूज होती है इंटीजर्स को रिप्रेजेंट करने के लिए। किसको रिप्रेजेंट करने के लिए? इंटीजर्स को रिप्रेजेंट करने के लिए। और इंटीजर्स होते हैं सारे काउंटिंग नंबर्स, मतलब पॉजिटिव पार्ट होता है इस नंबर लाइन में और वो हमेशा हमारा राइट हैंड साइड होता है। तो पॉजिटिव पार्ट सारे नेचुरल नंबर्स को रिप्रेजेंट करता है, जिसके लेफ्ट हैंड साइड पे यहां पर जीरो रिप्रेजेंट होता है। तो नंबर लाइन पे जब मैं जीरो रिप्रेजेंट करता हूं तो जीरो का पूरा जो राइट हैंड साइड है वो है पॉजिटिव नेचुरल नंबर्स, ठीक है, मतलब पॉजिटिव नंबर्स, सारे नेचुरल नंबर्स, उन्हीं का नेगेटिव पार्ट जीरो के लेफ्ट हैंड साइड पे डिनोट किया जाता है और यहां पे हम बोल देते हैं ये है आपका कंप्लीट नेगेटिव पार्ट। अब यहां पे मेरी बात समझिएगा कि यहां पर सारे इंटीजर्स को रिप्रेजेंट किया जाएगा इक्विडिस्टेंट के ऊपर, मतलब इक्विडिस्टेंट फ्रॉम जीरो, ठीक है। तो यहां पे अगर मैं दिखा दूं कि ये वन, ये टू, ये थ्री, ये फोर, ये फाइव, ये सिक्स, ये सेवन और ये एट रिप्रेजेंट कर रहा है, तो इनका जो डिस्टेंस है जीरो से, जीरो से ये जो डिस्टेंस है, इस डिस्टेंस को मैं बोलता हूं unit distance. Unit distance one centimetre हो सकता है, हाफ सेंटीमीटर हो सकता है, टू सेंटीमीटर हो सकता है, एक डिस्टेंस है, मैं इस डिस्टेंस को बोल देता हूं यूनिट डिस्टेंस। तो जितनी दूरी वन की इस जीरो से है उतनी ही दूरी नेगेटिव पार्ट की, ठीक है, इस साइड पे होगी और ये रिप्रेजेंट करेगा माइनस वन को, ये गैप रिप्रेजेंट करेगा माइनस टू को, ये गैप रिप्रेजेंट करेगा माइनस थ्री को, ये गैप रिप्रेजेंट करेगा माइनस फोर को। आप चीज समझ रहे हो मैंने क्या बोला कि जितनी दूरी जीरो से वन की है उतनी ही दूरी जीरो से माइनस वन की होगी। वन का जो अपोजिट है वो है माइनस वन, ठीक है। तो ये डिस्टेंस आपको पता होना चाहिए। ऐसे ही अगर मैं आपको यहां पे दिखाऊं कि भाई जो दूरी जीरो से टू की है, जो दूरी जीरो से टू की है वो ही सेम दूरी जीरो से माइनस टू की होगी। क्लियर है ये चीज? ऐसे ही अगर हम आगे और अच्छे से समझें इस चीज को तो मैं यहाँ पे यूज कर लेता हूं दूसरे कलर को। यहाँ पे इस चीज को समझिएगा कि जितनी दूरी जीरो से माइनस थ्री की है उतनी ही दूरी जीरो से इस माइनस थ्री की होगी, ठीक है। जितनी दूरी जीरो से थ्री की है उतनी ही दूरी जीरो से माइनस थ्री की होगी। क्लियर है ये चीज? आ जाते हैं हम लोग वापस शीट के ऊपर। तो यही पहला पॉइंट बताया है। पहले पॉइंट में क्या बोला है कि the number that is exactly opposite in sign, वो नंबर जो कि साइन में अपोजिट है टू एन इंटीजर एम, तो जिसकी वैल्यू इन्होंने एम मानी है, ठीक है, एंड इक्विडिस्टेंट फ्रॉम जीरो, तो जितनी दूरी एम की जीरो से है उतनी ही दूरी जीरो से माइनस एम की है, तो अपोजिट एम का है माइनस एम, ठीक है। एम क्या है यहाँ पर, स्मॉल लेटर एम, एम यहाँ पर वेरिएबल है, कोई भी वैल्यू हो सकती है, आप वन ले लो, आप टू ले लो, आप थ्री ले लो, आप फोर ले लो। क्लियर है ये चीज? तो यही पहला पॉइंट यहाँ पे प्रॉपर्टी बताई थी इंटीजर्स की। चलिए, product of two positive integers is a positive integer. आप लोगों ने यहाँ पे मल्टीप्लिकेशन टेबल को समझा था। देखिएगा अभी मैंने पीछे आप लोगों को बताया था कि यहाँ पर कहाँ थे हम लोग, चलिए इधर देखिएगा, इस वाली स्लाइड पे हम लोग बात कर रहे थे और यस ये नंबर लाइन जो हमने बनाई थी, तो आप लोगों ने साइन मल्टीप्लिकेशन टेबल अपनी अपनी कॉपी में साइन मल्टीप्लिकेशन टेबल बना लीजिएगा। साइन मल्टीप्लिकेशन टेबल बोलता हूं मैं इसको। तो इंटीजर्स में आप लोगों ने साइन मल्टीप्लिकेशन टेबल पढ़ा था, आपने ये समझा था जब पॉजिटिव साइन मल्टीप्लाई होता है किसके साथ, पॉजिटिव साइन के साथ, तो हमेशा वैल्यू जो है ये पॉजिटिव आती है। इसी के बाद आपने एक चीज और समझी थी, वो आपने समझा था जब नेगेटिव साइन मल्टीप्लाई होता है नेगेटिव साइन के साथ तो इसकी वैल्यू भी पॉजिटिव आती है। वैल्यू हमेशा पॉजिटिव आएगी, ये इंटीजर की प्रॉपर्टी है कि जब सिमिलर साइन होते हैं, मैं यहां लिख देता हूं सिमिलर साइन, सिमिलर साइन, ठीक है, always gives, always gives positive value, positive value when, when multiplied, जब मल्टीप्लाई किया जाएगा। इस चीज को बहुत अच्छे से समझिएगा, क्लियर है ये चीज। तो similar sign always give positive value when multiplied. Positive multiplied with positive will give you positive, negative multiplied with negative gives you again positive. ये चीज आप लोगों ने समझी है। फाउंडेशन कोर्स में आपको ये समझना बहुत जरूरी है और इसको हमेशा याद रखिएगा। क्लियर है? अपनी कॉपी में साथ साथ नोट करते जाइए। और अगर इसी की जगह डिफरेंट साइन होगा तो अगर मैं कह दूं कि पॉजिटिव मल्टीप्लाई हो रहा है नेगेटिव के साथ, या इसकी जगह पे मैं कह दूं कि नेगेटिव मल्टीप्लाई हो रहा है पॉजिटिव के साथ, तो इस केस में हमेशा आंसर नेगेटिव आता है। मतलब यहां पे अगर हम लिख दें कि डिफरेंट साइन, डिफरेंट साइन, अगर साइन डिफरेंट होंगे, पॉजिटिव नेगेटिव जब मल्टीप्लाई किए जाएंगे तो different sign when multiplied, when multiplied with each other, when multiplied with each other, it gives negative value, it gives always negative value.
इस चीज को बहुत अच्छे से समझिए, ठीक है। वैल्यू हमेशा नेगेटिव आएगी। तो इस तरीके से ये चीज आप अपनी कॉपी में नोट करते चलिएगा। पहले पॉइंट पे मैंने आपको नंबर लाइन समझाई थी और दूसरा पॉइंट आपको साइन मल्टीप्लिकेशन। तो ये आप प्रॉपर्टीज समझ रहे हैं, किसकी प्रॉपर्टीज समझ रहे हैं? तो आप प्रॉपर्टीज समझ रहे हैं इंटीजर्स की। तो पहला पॉइंट मैंने समझाया, दूसरा समझा दिया, तीसरा समझा दिया। Product of two negative integers is again positive integer. देखिएगा ये भी एक पॉजिटिव इंटीजर है, यहाँ पे भी एक पॉजिटिव इंटीजर है। The product of a positive integer and a negative integer is a negative integer. अभी मैंने बताई प्रॉपर्टी, क्या बताया? अगर आप देखें तो यहाँ पे हमने अभी समझा कि जब डिफरेंट साइन होते हैं, ये लिखा है, जब डिफरेंट साइन होते हैं तो they when, when they are multiplied, different signs are multiplied, तो ये वैल्यू हमेशा नेगेटिव देंगे, और जब सिमिलर साइन को मल्टीप्लाई किया जाएगा तो ये वैल्यू हमेशा आपको पॉजिटिव देंगे। तो ये कुछ प्रॉपर्टीज हैं जो आपको इंटीजर में बहुत क्लियर होनी चाहिए। आ जाते हैं वापस। तो यहाँ पे आप लोगों ने फाइनली यहाँ तक ये समझा कि भाई W क्या होता है, Z क्या होता है और N क्या होता है। तो मैं उल्टा चला, ठीक है। तो यहाँ पे नेचुरल नंबर्स, होल नंबर्स और आपने इंटीजर्स को बहुत अच्छे से, मुझे लगता है फाउंडेशन कोर्स में इतना ही सफिशिएंट है जो आपको याद रखना है। क्लियर है? चलिए नई चीज, नया क्या, तो नया समझिएगा। यहाँ पे नया ये है कि भाई रैशनल नंबर्स, तो वर्ड रैशनल नंबर आपको इंट्रोड्यूस किया गया था एट्थ क्लास के अंदर। क्लियर है? अब रैशनल नंबर्स की जरूरत क्यों पड़ी, तो अभी तक हमने जो समझा नेचुरल नंबर्स हमने समझा, हमने होल नंबर समझा, हमने यहाँ पे इंटीजर्स समझा। तो यहाँ पे फिर एक अलग फैमिली का मेंबर आता है, मतलब number system के अंदर एक अलग नाम आता है रैशनल नंबर्स। अब रैशनल नंबर्स हर उस नंबर को कहते हैं जिनको रिप्रेजेंट किया जाता है फ्रैक्शन के रूप में, मतलब P बाय Q के फॉर्म में। और कई आप लोगों में से स्टूडेंट्स अभी कंफ्यूज रहते हैं कि सर ये P और Q क्यों है, क्या हम X और Y नहीं ले सकते? एकदम ले सकते हो। क्या हम U और V नहीं ले सकते? एकदम ले सकते हो। P और Q variable है, X और Y वेरिएबल है, U और V वेरिएबल है, T बाय S भी वेरिएबल है। आप किसी भी चीज से नंबर को रिप्रेजेंट कर सकते हैं मैथमेटिक्स के अंदर, इन्हीं को तो वेरिएबल्स कहा जाता है। तो यहाँ पे एक प्रॉपर जो एक जनरल मैं कहूँगा डेफिनेशन बनती है, वो जनरल डेफिनेशन आप यहाँ पर सुन रहे हैं, ठीक है। तो जनरल डेफिनेशन यही है कि भाई any number that can be expressed in the form of P by Q, हर वो नंबर जिसको आप एक्सप्रेस कर पाए किस फॉर्म में, तो जिसको आप एक्सप्रेस कर पाए P बाय Q के फॉर्म में, एक फ्रैक्शनल फॉर्म में, जहां पे आपका न्यूमरेटर होता है और डिनोमिनेटर होता है। तो जब फ्रैक्शन दिखे, न्यूमरेटर अपॉन डिनोमिनेटर फ्रैक्शन को बोला जाता है, ये चीज़ें बहुत क्लियर हैं। तो यहाँ पे न्यूमरेटर अपॉन डिनोमिनेटर हम बोल देते हैं। तो न्यूमरेटर अपॉन डिनोमिनेटर, देखिएगा दो मिनट होल्ड करिए, चलिए यहाँ पर हम लिख देते हैं तो डिनोमिनेटर, ठीक है। तो न्यूमरेटर अपॉन डिनोमिनेटर के फॉर्म में जब किसी चीज को रिप्रेजेंट किया जाता है जिसको हम फ्रैक्शन बोलते हैं, इसी फ्रैक्शन को हम रैशनल नंबर्स बोलते हैं। तो any number that can be expressed in the form of p by q, जहां पे हमेशा याद रखिएगा कि ये जो डिनोमिनेटर है, ये जो डिनोमिनेटर है ये कभी जीरो के बराबर नहीं होना चाहिए, should never equals to zero. ये जो इक्वल टू का साइन लगा के मैंने कटिंग की है ना, ये जो इक्वल टू का साइन लगा के हमने कटिंग की है, इसका मतलब है इक्वल नहीं होना चाहिए, शुड नॉट इक्वल टू। यही यहां पे लिखा where q should not equal to zero, denominator की वैल्यू कभी जीरो नहीं होनी चाहिए। और इसको एक बहुत अच्छे से आपने समझा था सिक्स्थ क्लास में कि फ्रैक्शन क्या होता है। डिनोमिनेटर हमेशा रिप्रेजेंट करता है कि आपने किसी कंप्लीट चीज के कितने नंबर ऑफ पार्ट्स किए हैं, तो वो कितने नंबर ऑफ पार्ट्स हमेशा डिनोमिनेटर को रिप्रेजेंट करता है। न्यूमरेटर हमेशा रिप्रेजेंट करता है आपका यहाँ पर कि आप किस पार्ट की बात कर रहे हैं। मैंने एक केक, मैं अगर एक केक ले लूं और इस केक के अगर मैं ऐसा बोलता हूं तीन टुकड़े कर दूं, तो इस केक के जो तीन टुकड़े करने पे ये जो एक टुकड़ा है अगर मैं खा जाऊं, अगर मैं कंज्यूम कर लूं, तो कितना पार्ट मैंने कंज्यूम किया? तो मैंने टोटल एक केक के, क्योंकि तीन टुकड़े किए थे, out of this three parts मैंने वन पार्ट कंज्यूम कर लिया। ठीक है, तो इसको नोट करिए। यहां पर हम आगे कंटिन्यू बात कर रहे हैं कि आगे क्या दिया है, इस चीज को पढ़ो। चलिए, इसमें आगे ये बोल रहा है कि जो P और Q है वो इंटीजर्स हैं and P Q has no common factor other than one. देखिए यहां पे ये जो लाइन बोल रहा है common factor other than one, one के सिवा ऊपर नीचे कोई भी दूसरा फैक्टर नहीं होना चाहिए। ये बेसिकली रैशनल नंबर को लेकर आ रहा है रेशियो वर्ड के अंदर। यहां पे दो वर्ड्स हैं, एक है वर्ड रेशियो, देख रहे हो आप रेशियो, तो रैशनल नंबर बेसिकली रेशियो को बोला जाता है। और रेशियो किसको बोला जाता है? जब न्यूमरेटर अपॉन डिनोमिनेटर के फॉर्म में कोई चीज होती है। जैसे यहाँ पे आप देख रहे हैं मैंने एक फ्रैक्शन लिखा है वन बाय थ्री, मैंने वन पार्ट कंज्यूम किया out of three parts, one two three, तो आउट ऑफ थ्री पार्ट्स क्योंकि एक पार्ट को मैंने कंज्यूम कर लिया, खा लिया, तो मैंने पूछा आपसे कितना पार्ट कंज्यूम किया, आपने कहा सर हमने one by three part consume किया। अब देखिए आप, वन भी एक पॉजिटिव इंटीजर है और थ्री भी एक पॉजिटिव इंटीजर है, तो P upon Q मतलब न्यूमरेटर अपॉन डिनोमिनेटर, ये जो वैल्यू है इसमें ऊपर और नीचे इंटीजर्स हैं, ठीक है। P and Q integers होते हैं, वो चाहे पॉजिटिव इंटीजर हो सकते हैं, वो चाहे नेगेटिव इंटीजर हो सकते हैं। तो एक रैशनल नंबर में जो P और Q है उसमें Q कभी जीरो के बराबर नहीं होना चाहिए, एक बात आप याद रखिएगा। दूसरी बात ये याद रखिएगा कि दोनों इंटीजर्स होते हैं। और तीसरी बात इन्होंने बोला है कि इनमें जो कॉमन फैक्टर है वो कॉमन फैक्टर ऊपर नीचे वन होता है, ठीक है। अब आपके मन में अगर ये सवाल आ रहा है कि सर नाइन बाय थ्री भी तो एक फ्रैक्शन है, सर ट्वेंटी सेवन बाय थ्री भी तो एक फ्रैक्शन है, सर फोर्टी बाय टू भी तो एक फ्रैक्शन है, ठीक है, तो ये फ्रैक्शन है, ये रैशनल नंबर्स भी हैं, मैं एकदम मानता हूं ये रैशनल नंबर्स भी हैं, लेकिन इन रैशनल नंबर्स को जब मैं सिर्फ वर्ड रेशियो बोलूंगा तो रेशियो का मतलब होता है ऊपर नीचे जो कॉमन फैक्टर्स हैं वो वन होने चाहिए। अब देखिए यहाँ पे टू से ये फोर्टी कट रहा है तो यहाँ पे ये आ रहा है ट्वेंटी, ट्वेंटी बाय वन, ये चीज हमने इक्विवेलेंट फ्रैक्शन बना दिया। Nine by three, nine by three का मतलब इस थ्री से नाइन कट गया, यहाँ पे थ्री बाय वन आया। इस थ्री बाय ट्वेंटी सेवन को हम लिख सकते हैं नाइन बाय वन, ठीक है, थ्री नाइन टाइम्स ट्वेंटी सेवन। तो ऊपर नीचे जब कॉमन फैक्टर वन होता है तो इन्हीं रैशनल नंबर्स को, इन्हीं रैशनल नंबर्स को, इन्हीं फ्रैक्शंस को हम लोग रेशियो बोलते हैं। तो वही चीज आपको यहाँ पे बताई गई है। तो any number that can be expressed in the form of p by q and p and q are integers and p comma q has no common factor other than one is called a rational number. यहाँ पे वर्ड जो रेशियो है, रेशियो का मतलब जब हम रैशनल में कंपैरिजन करते हैं, न्यूमरेटर दो क्वांटिटीज में कंपैरिजन किया जाता है, इसको हम आगे और अच्छे से पढ़ने वाले हैं, ठीक है। नंबर लाइन भी हम बहुत अच्छे से पढ़ने वाले हैं। तो अभी तो हम सिर्फ टर्म्स इंट्रोड्यूस हो रहे हैं, तो टर्मिनोलॉजी जो वीडियो आप वॉच कर रहे हैं इसमें इन टर्म्स की प्रॉपर डेफिनेशन पता होनी चाहिए, इसलिए मैं इतनी जाके डेप्थ में चीजें समझा रहा हूं। रैशनल नंबर्स में वर्ड रेशियो है, रेशियो का मतलब होता है ऊपर नीचे कॉमन फैक्टर वन। अगर कोई कॉमन फैक्टर दिख रहा है आपको तो आप उसको सिंप्लीफाई करेंगे, ये चीज समझ आ रही है। सिंप्लीफाई करके आप उसका प्रॉपर वैल्यू देंगे, ठीक है, मतलब कॉमन फैक्टर निकालेंगे। तो इस तरीके से आपने ये बातों को समझा यहां तक। All integers, all recurring decimals and all terminating decimals are rational numbers. ये क्या कह रहा है, इस पॉइंट को बहुत अच्छे से समझना। जितने भी इंटीजर्स हो, जितने भी रिकरिंग डेसिमल्स हो, जितने भी टर्मिनेटिंग डेसिमल्स हो, ये सब रैशनल नंबर्स होते हैं।
ठीक है, अब यहाँ पे आपके मन में एक सवाल आया है, अगर यहाँ आपको अगर नॉलेज है तब भी मैं उसको और अच्छे से डेप्थ में बताऊंगा। दो शब्दों को यहाँ पे देखना, वर्ड आया है टर्मिनेटिंग डेसिमल और दूसरा वर्ड आया है रिकरिंग डेसिमल्स। तो पहले तो इस चीज को समझना कि फ्रैक्शंस को हम डेसिमल्स में कन्वर्ट कर सकते हैं, ठीक है, इंटीजर में हो रहा है, अच्छी बात है। तो दो चीजें आपने जब रैशनल नंबर्स पढ़ा था या आपने जब सेवेंथ क्लास में फ्रैक्शन पढ़ा था, तो फ्रैक्शंस को डेसिमल्स में कैसे कन्वर्ट किया जाता है, ऊपर नीचे डिवीजन होता है। वो डिवाइड करते समय आपने इस चीज को समझा था कि जब हम टू बाय थ्री करेंगे या थ्री बाय टू करेंगे तो थ्री बाय टू को सॉल्व अगर और करना है, फर्दर सॉल्व करना है, तो ये वैल्यू हमें डेसिमल देगा, ठीक है, two one times two point five, तो मैं कहूंगा ये एक डेसिमल आ गया। और डेसिमल अगेन दो तरह के होते हैं, ये दो तरह के डेसिमल्स क्या होते हैं, तो यही है terminating decimal and repeating decimal. Repeating decimal हम रिकरिंग डेसिमल्स को ही कहते हैं, ठीक है, तो इनको हम और डेप्थ में चल के पढ़ते हैं। तो any integers can be express in the form of P by Q, ये आपको समझ आ गया कि सारे इंटीजर्स रैशनल नंबर्स हैं, सारे रिकरिंग डेसिमल्स, ठीक है, रैशनल नंबर्स हैं, सारे टर्मिनेटिंग डेसिमल्स रैशनल नंबर्स हैं, ठीक है। नाइन्थ क्लास में आपने इसी चीज को बहुत ज्यादा number system में डेप्थ में जाके पढ़ा था। तो ये टर्मिनोलॉजी जो है recurring decimal and terminating decimal आपने पढ़ी है नाइन्थ क्लास में, क्लियर है। और अभी अगर आप नाइन्थ और टेंथ में हैं तो इसी चीज को आपको बहुत अच्छे से समझना है। और अगर आप सेवेंथ एट्थ में हैं और आप मेरी वीडियो ये वाली वॉच कर रहे हैं तो आपको ये वर्ड समझ आ जाएगा कि रिकरिंग डेसिमल किसको कहते हैं, टर्मिनेटिंग डेसिमल किसको कहते हैं। चलिए आ जाइए नेक्स्ट स्लाइड पे। तो what do you mean by the word terminating decimal and recurring decimal, ठीक है, मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए आप में से कौन-कौन अभी सेवेंथ और एट्थ में है, ठीक है। तो सेवेंथ और एट्थ क्लास स्टूडेंट्स यहाँ पे टॉपिक को बहुत अच्छे समझना, नाइन्थ और टेंथ क्लास स्टूडेंट्स आप लोगों को ये टॉपिक अच्छे से पता है, लेकिन then also मैं कहूँगा फाउंडेशन कोर्स में ये बहुत अच्छे से पता होना चाहिए। एक बार और सुनिए। चलिए, टर्मिनेटिंग डेसिमल हम उनको कहते हैं जो if after a finite number of step in the division, जो डिवाइड करते समय, मेरी बात को समझना, डिवाइड करते समय, जैसे मैं कहता हूं फोर डिवाइडेड बाय टू, तो फोर को अगर मैं टू से डिवाइड करूं तो हमने बचपन में डिवाइड करना सीखा है। देखिए फोर को हम जब टू से डिवाइड करेंगे तो टू टू टाइम्स होता है फोर, और यहां पे हमारा रिमाइंडर आ जाएगा जीरो। क्लियर है ये चीज? तो two divided by two is four zero, एक स्टेप में हमारा वैल्यू आ गया। अब यहां पे अगर मैं डिवाइड कर रहा हूं, जैसे हम ले लेते हैं 80 को 2 से डिवाइड करते हैं, तो यहां पे चीज समझना, two four times eight ठीक है, ये माइनस हुआ, ये ज़ीरो हुआ, ये ज़ीरो नीचे कैरी हुआ। इस ज़ीरो को नॉर्मलाइज करने के लिए हमने ऊपर एक ज़ीरो और लगाया और फिर ये रिमाइंडर ज़ीरो आया, तो दो स्टेप्स का फॉलो हुआ। तो जब नंबर ऑफ स्टेप्स फॉलो होते हैं और कुछ फिक्स स्टेप्स के बाद वो चीज प्रॉपर तरीके से टर्मिनेट हो जाए, ठीक है, अगर आप डेसिमल भी लगा लेते हैं, जैसे अभी आप डिवाइड करिए थ्री डिवाइडेड बाय टू, तो जब मैं थ्री को टू से डिवाइड करूंगा, देखना टू वन टाइम्स टू, रिमाइंडर बचा वन, ठीक है। अब इस वन को रिमाइंडर जीरो लाने के लिए मैं यहां डेसिमल का यूज करूंगा, तो टू और डेसिमल जैसे यहां यूज किया तो ये आया जीरो, और टू फाइव टाइम्स ये हो जाएगा टेन, रिमाइंडर आ जाएगा जीरो, ठीक है। आप देख रहे हैं ये जो क्वोशंट आया है हमारा 1.5, ठीक है, ये 1.5 आंसर आ गया, ये हमारा क्वोशंट आया है, ठीक है, तो ये हमारा जवाब आया है। तो डिवाइड करते समय जब डेसिमल के बाद फिक्स स्टेप्स के बाद कोई चीज रुक जाए और आपका आंसर जीरो आ जाए, तो इस केस में हम कहते हैं terminating decimal. If after a finite number of step in the division process when no remainder is left, जब कुछ भी रिमेनिंग पार्ट ना बचे, सिर्फ जीरो बचे, तो इस समय हम कहते हैं जो क्वोशंट हमारा जवाब आया है वो एक टर्मिनेटिंग डेसिमल वैल्यू आई है। डेसिमल वैल्यू आई है 1.5 क्वोशंट जो है वो डेसिमल आया। किस प्रकार का डेसिमल आया? तो डेसिमल दो तरह के होते हैं, terminating decimal and recurring decimal, ठीक है। तो टर्मिनेटिंग डेसिमल मतलब जब आपका रिमाइंडर जीरो आ जाए, ये बात समझ आ रही है, रिमाइंडर जीरो आ गया तो आप इस तरह के डेसिमल को टर्मिनेटिंग डेसिमल कहेंगे। टर्मिनेट हो गया, चीज वहीं खत्म हो गई, रुक गई, स्टॉप हो गई, ठीक है। लेकिन जब मैं आता हूं वर्ड समझता हूं रिपीटिंग, रिपीटिंग का मतलब चीजें रिपीट होती जा रही हैं, उनका कोई अंत नहीं मिल रहा। जब चीजें रिपीट होती जा रही हैं, उनका कोई अंत नहीं मिल रहा, उस केस में हम कहते हैं कि ये है आपका repeating decimal. A decimal in which a digit और a set of digits repeats या repeat continuously is called a repeating और रिकरिंग और सर्कुलेटिंग और पीरियोडिक डेसिमल। देख रहे हैं आप, चार नाम का यूज किया गया है, तो इस चीज को आप अपनी कॉपी में नोट कर लीजिए बहुत अच्छे से। क्या नोट करना है अपनी कॉपी में? आपको ये चारों नाम नोट करने हैं और ये कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में आते हैं और ज़्यादातर बच्चे यही कंफ्यूज हो जाते हैं कि सर हमने तो रिपीटिंग और रिकरिंग सुना था, ये सर्कुलेटिंग और पीरियोडिक डेसिमल किसको कहते हैं?
भाई सर्कुलेटिंग और पीरियोडिक डेसिमल भी हम कहते हैं रिपीटिंग डेसिमल को। तो यही है फाउंडेशन कोर्स की एक बहुत प्यारी चीज जो कि आपको सिर्फ Magnet Brains के प्लेटफॉर्म पे मिल रही है। और वो क्या कि आपको हर एक टर्मिनोलॉजी, हर एक शब्द के साथ आगे बढ़ना सिखाया जा रहा है, ठीक है। तो इन चीजों को अगर आप दिमाग में रखेंगे, कॉम्पिटिटिव एग्जाम में अगर आपसे पूछ लेंगे इस तरीके से फ्रैक्शन देके कि बताइए वन बाय टू टर्मिनेटिंग है कि सर्कुलेटिंग है, <coughs> ठीक है, या आपसे पूछ लेंगे टू बाय थ्री टर्मिनेटिंग है या रिकरिंग है, या आपसे पूछ लेंगे बताइए five by six, five by six circulating है कि पीरियोडिक है कि आपका ये है, क्या है, टर्मिनेटिंग है। तो वर्ड जो यूज होते हैं पीरियोडिक डेसिमल। अब देखिए वन बाय टू एग्जाम्पल्स दिए, अगर मैं वन बाय टू को सॉल्व करूंगा तो वन बाय टू कैसे सॉल्व होगा? इसका मतलब यह है कि numerator is always divided with denominator, ठीक है। तो वन इज डिवाइडेड विथ टू। अब क्योंकि टू से वन डिवाइड नहीं हो रहा, ठीक है, टू के टेबल में वन नहीं आता, तो यहां पे हम डेसिमल का यूज करेंगे और डेसिमल का यूज करके हम यहाँ एक शून्य लगाएंगे, जीरो लगाएंगे और हम कहेंगे टू फाइव टाइम्स टेन होता है। ये आपका फाइनली जीरो आ गया, मतलब जीरो पॉइंट फाइव, ये जो वैल्यू आई है जीरो पॉइंट फाइव जो क्वोशंट आया है, हम कहेंगे ये एक टर्मिनेटिंग डेसिमल है। टी डॉट डी मैंने लिख दिया। टर्मिनेटिंग डेसिमल किसको कहते हैं, क्लियर है ये चीज। One by eight, one by eight को सॉल्व करके देखिए, देखिए वन बाय एट अगर मैं सॉल्व करता हूं तो डिवाइड करते हैं वन को एट से, ठीक है। जब वन को मैं एट से डिवाइड करूंगा, क्योंकि ये वन डिवाइड नहीं हो रहा तो पहले मैं जीरो लगाऊंगा, ये जीरो लगाऊंगा, यहाँ पे वन आएगा, डेसिमल लगाऊंगा, यहाँ टेन आएगा। एट वन टाइम्स एट होता है, यहाँ आ जाएगा टू, ठीक है। अब ये टू भी सॉल्व नहीं हो रहा है, डेसिमल लगाया तो हम तीन या तीन से ज्यादा बार जीरोस ले सकते हैं, जितने डेसिमल प्लेसेस चाहिए। तो हम यहाँ पे जीरो लगा देते हैं, तो ये ट्वेंटी हो गया। एट के टेबल में ट्वेंटी कहाँ आता है, तो एट क्योंकि टू टाइम्स सिक्सटीन होता है, एट थ्री टाइम्स ट्वेंटी फोर होता है, तो मैं कहूँगा सर एट टू टाइम्स सिक्सटीन, तो देखिए ट्वेंटी में से सिक्सटीन माइनस करेंगे, यहाँ पे हमारा बचेगा फोर, डेसिमल लिया था ये हो जाएगा फोर्टी, एट फाइव टाइम्स फोर्टी। आप क्या देख रहे हैं, रिमाइंडर जीरो आएगा अगर डिवाइड करते हुए जाएंगे। आंसर तुम्हारा क्वोशंट क्या आया, क्वोशंट आया zero point one two five. Solve five के बाद सॉल्व नहीं होगा, रुक गई चीज। चीज जब रुक जाती है, जब चीज टर्मिनेट हो जाती है, जब चीज खत्म हो जाती है, जब चीज में स्टॉप लग जाता है, तो इस केस में हम कहते हैं ये टर्मिनेटिंग डेसिमल वैल्यू आई है, ये टर्मिनेटिंग डेसिमल है, ये टर्मिनेटिंग डेसिमल है। तो इस तरीके से आपको वन बाई टू और वन बाई एट को सॉल्व करके हो सकता है कॉम्पिटिटिव एग्जाम में कहीं किसी लेवल पे आपको ये चीजें दिख जाएं। क्लियर है? इसी तरीके से दूसरे एग्जाम्पल की तरफ मूव करते हैं। तो दूसरे एग्जाम्पल में आप देखेंगे आपको क्या दिया हुआ है। तो दूसरे एग्जाम्पल में आपको दिया है टू बाय थ्री।
अभी मैंने टू बाई थ्री भी करके दिखाया था, तो देखिए टू, टू बाई थ्री अभी हमने किया था, फिर से कर लेते हैं। जब टू बाई थ्री मैं लिखता हूँ चीज़ों को, जब मैं टू बाई थ्री लिखता हूँ तो इसका मतलब ये है कि थ्री से मुझे टू को डिवाइड करना है, और थ्री से जब मैं टू डिवाइड करूंगा तो यहाँ पे देखना, क्योंकि थ्री के टेबल में टू नहीं आता तो यहाँ पे जीरो लगा देंगे पहले, ये जीरो लग गया, ये टू नीचे आया, डेसिमल लगाया, यहाँ पे जीरो आया, ठीक है, ट्वेंटी हो गया। अब थ्री के टेबल में ट्वेंटी नहीं आता, बट थ्री सिक्स टाइम्स एटीन आता है, तो देखिए थ्री सिक्स टाइम्स एटीन आया, ट्वेंटी में से एटीन माइनस किया, अगेन टू आया, फिर मैं सिक्स लगाऊंगा यहाँ पर तो ये ट्वेंटी हुआ, ठीक है, और यहाँ पे ये एटीन हुआ, ट्वेंटी माइनस एटीन अगेन सिक्स आया। ये कहानी चलती रहेगी। इसका मतलब टू बाय थ्री की जो वैल्यू है, ये वैल्यू हमारी आ रही है zero point six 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 six, कहानी चलती जाएगी। इस तरह के जो डेसिमल होते हैं इन्हीं को हम रिपीटिंग डेसिमल कहते हैं। रिपीट होती जा रही है, कोई अंत नहीं है। या रिकरिंग डेसिमल कर लीजिए, या इसको आप बोल दीजिए क्या, इसको आप बोल दीजिए पीरियोडिक डेसिमल, या इसको आप बोल दीजिए सर्कुलेटिंग। सर्कुलेटिंग चीज सर्कल में चलती जा रही है, रुकी नहीं रही है, चलती जा रही है, तो सर्कुलेटिंग। क्लियर है, ये बातें समझ आ रही हैं? तो इसी तरीके से आपको चीज़ों को सॉल्व करना है। एक आप सॉल्व करके देखिए फाइव बाय सिक्स, और मुझे कमेंट बॉक्स में जल्दी से बताइए कि फाइव बाय सिक्स की वैल्यू क्या आ रही है। फाइव बाय सिक्स को सॉल्व करिए, इसकी वैल्यू आप मुझे बताइए। चलिए, तो फाइनली यहाँ पे हमने टर्मिनेटिंग डेसिमल और रिपीटिंग डेसिमल को भी समझा। अब अभी हमने पीछे क्या समझा कि रैशनल नंबर्स क्या होते हैं, ठीक है, और उन रैशनल नंबर से पहले हमने पूरी कहानी समझी थी कि n क्या होता है, ठीक है, नेचुरल नंबर्स क्या होते हैं, w मतलब होल नंबर्स क्या होते हैं। फिर हमने z समझा, z का या i से हम लोग डिनोट करते हैं आपके इंटीजर्स को। फिर उसके बाद हमने रैशनल नंबर समझा। आप कहेंगे सर रैशनल नंबर के लिए क्या कोई सिंबल है? तो यस, रैशनल नंबर के लिए सिंबल है। रैशनल नंबर्स डिनोट होते हैं क्यू से, ठीक है, तो रैशनल नंबर्स कैपिटल क्यू से डिनोट होते हैं। फिर इन रैशनल नंबर्स के आगे एक टॉपिक आता है, कोई चीज अगर रैशनल है, ठीक है, पी बाय क्यू के फॉर्म में अगर डिनोट की जा रही है, किसी चीज को मैं रिप्रेजेंट कर सकता हूं, तो उन्हीं को रैशनल नंबर्स कहते हैं। अब एक वर्ड आपने पढ़ा है नाइन्थ क्लास में खासकर, और वो शब्द है इररेशनल नंबर्स। अगर रैशनल होते हैं तो इररेशनल भी होते हैं। कुछ चीजें ऐसी होती हैं जिनको हम फ्रैक्शनल फॉर्म में डिनोट करके नहीं बता सकते, रिप्रेजेंट नहीं कर सकते, उस केस में हम लोग पढ़ते हैं इररेशनल नंबर्स को। क्लियर है ये चीज? तो इररेशनल नंबर्स क्या है? A number that can not be, जिनको एक्सप्रेस करना मुश्किल है पी बाय क्यू के फॉर्म में, फ्रैक्शनल फॉर्म में, ठीक है, ऐसे नंबर्स को हम लोग इररेशनल नंबर्स कहेंगे।
बहुत क्लियर है। अब आपके दिमाग में आ रहा होगा सर इरेशनल नंबर्स ऐसे कौन से नंबर हैं? तो आप लोगों ने एक चैप्टर पढ़ा था cube root square root eighth class में, वही नाइन्थ क्लास में आपको सिखाया जाता है कि इरेशनल नंबर्स हैं, ठीक है। कोई चीज जिसका रूट सॉल्व नहीं हो पा रहा, ठीक है, वो सब इरेशनल नंबर्स हैं। Any non terminating and non recurring decimal is an irrational number. अभी हमने पीछे समझा नॉन टर्मिनेटिंग मतलब रिकरिंग जो डेसिमल्स होते हैं, जो आपके सर्कुलेटिंग होते हैं, ठीक है, जो आपके रिपीटिंग होते हैं, इस तरह के जो डेसिमल्स होते हैं, इन्हीं डेसिमल्स को नंबर लाइन पे शो करना दिक्कत है, ठीक है, क्योंकि ये, क्योंकि ये फ्रैक्शनल फॉर्म में नहीं रिप्रेजेंट हो सकते। इन्हीं चीज को हम लोग, अ, शो करते हैं या बोलते हैं इरेशनल नंबर्स। क्लियर है ये चीज? तो आप एग्जाम्पल देख पा रहे हैं, square root of two, square root of three, cube root of five, fourth root of twenty five, fourth root of twenty five, root he solve नहीं हो पा रहा। जब ये रूट का सिंबल ना सॉल्व हो पाए तो ऐसे नंबर्स को हम इरेशनल कहते हैं। रैशनल उनको कहते हैं जिनको पी बाई क्यू मतलब फ्रैक्शनल फॉर्म में आप रिप्रेजेंट कर सकते हो, इनको आप फ्रैक्शनल फॉर्म में रिप्रेजेंट नहीं कर सकते, ठीक है। Can not be express in the form of P by Q, where P and Q are integers, this numbers are irrational numbers. तो ये चीज आपको क्लियर होनी चाहिए। चलिए मूव करते हैं आगे बहुत छोटी-छोटी बातों पे। छोटी क्लासेस में आपने समझा था, मतलब six class, fifth class, fourth class, अगर मैं उस साइड चलूं तो आपने इन टर्म्स का भी यूज किया है जो कि number system का मेन पार्ट है, ठीक है। और यहीं से आप लोगों ने समझना चालू किया था नेचुरल नंबर्स, होल नंबर्स, ठीक है, रैशनल नंबर्स। इनसे पहले कुछ और नंबर्स आपने पढ़े थे, प्राइम नंबर्स। प्राइम नंबर्स किनको कहते हैं, इवन नंबर्स किनको कहते हैं, ऑड नंबर्स किनको कहते हैं। तो इसको अपनी कॉपी में लिख लीजिए, अगर यहाँ कोई कंफ्यूजन है तो आज वो भी दूर हो जाएगी इस वीडियो में। देखिएगा, इवन नंबर्स का मतलब वो इंटीजर्स जो कि डिविजिबल होते हैं टू से, तो मैं अंडरलाइन कर देता हूं, ऐसे हर नंबर जो कि टू से डिवाइड हो जाए ऐसे नंबर्स को हम लोग इवन नंबर्स कहेंगे। जैसे कि example two, four, eight, minus two, minus six, ये सब इवन नंबर्स हैं, ठीक है। तो इवन नंबर्स उन नंबर्स को कहा जाता है जो टू से डिवाइड हो जाए, और जो टू से डिवाइड ना हो पाए उनको हम कहते हैं ऑड नंबर्स। क्लियर है? तो integers that are not divisible by two, जो कि टू से डिवाइड ना हो पाए वो ऑड नंबर्स हैं। अब यहां पे एक लाइन आप लिखी हुई देख रहे हैं, इसको देखिएगा। We know that any number divisible by two can be expressed in the form of two multiplied with n. इसको अपनी कॉपी में नोट करिए। देखिए, क्योंकि हम तैयारी कर रहे हैं आगे के लेवल के लिए, हम तैयारी कर रहे हैं कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की, ये चीजें तो आपको पता होंगी। अगर आपके दिमाग में ये चीज आ रही है कि sir even number, odd number, prime number क्यों पढ़ा रहे हो, तो भाई इस कारण पढ़ा रहा हूं, ये है वो रीजन, क्योंकि यहां से रिलेटेड कॉम्पिटिटिव एग्जाम में चीजें पूछी जाती हैं, ठीक है। वो कहते हैं आप कंटिन्यूस नंबर्स बताइए, या एक वर्ड वहाँ पे यूज होता है कि कंटिन्यूस के लिए मतलब जो आपके वन टू थ्री फोर फाइव एक जो सीरीज बनती है, इस सीरीज में वो कहेंगे आपसे कि आप प्राइम नंबर्स की सीरीज लीजिए, ठीक है। अब हम अगर हमें क्लियर ही नहीं कि प्राइम नंबर को डिनोट कैसे करते हैं, या वो कहेंगे इवन नंबर्स का आप सीरीज बताइए, ठीक है, या नेक्स्ट क्या होने वाला है। आप एक चैप्टर पढ़ेंगे एपी जीपी, इन सब में इस तरह के सवाल पूछे जाते हैं, ठीक है। तो two multiplied with n, two multiplied with n, ध्यान क्या रखना है कि टू को जब मैं एन से मल्टीप्लाई करूंगा, ये तरीका होता है किसी भी इवन नंबर को रिप्रेजेंट करने के लिए। अब सर एन क्या है, तो एन बेसिकली एक यहां पर इंटीजर है, कोई वैल्यू है, कोई अननोन वेरिएबल है, ठीक है, और ये कोई भी इंटीजर हो सकता है। इंटीजर्स क्या होते हैं पीछे आपने समझा, ठीक है। तो 2 multiplied with n, n is any integer is represented, this is a general form to represent the even numbers, ठीक है। In general any even number can be written as 2n where n is equals to any integer. तो यहाँ पे ये इक्वल टू का साइन बनाया, where n is equals to any integer. Clear है ये चीज? चलिए ऑड नंबर्स के लिए भी फिर सर कोई जनरल फॉर्म होगा, तो यस है। Any odd number when divided by 2 leaves a remainder 1. In general, odd number can be expressed in the form of 2n minus 1. Note कर लीजिए, 2n minus 1 ये तरीका है किसी भी ऑड नंबर को रिप्रेजेंट करने के लिए। तो 2 इंटू एन एक इवन नंबर को रिप्रेजेंट करने के लिए है, अपनी कॉपी में नोट करिए, और टू एन माइनस वन एक ऑड नंबर को रिप्रेजेंट करने के लिए फॉर्म यूज होता है। क्लियर है ये चीज? बहुत अच्छे से कमेंट बॉक्स में बताते जाइए कि चीजें आपको समझ आ रही हैं। कॉम्पिटिटिव एग्जाम लेवल पे इन शब्दों का यूज बहुत ज्यादा किया जाता है, इवन नंबर्स, ऑड नंबर्स, ठीक है, और इस पे बेस्ड क्वेश्चंस, तो इस पे बेस्ड क्वेश्चंस किस प्रकार से आते हैं वो भी हम समझेंगे। क्लियर है? चलिए मूव करते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट क्या है यहाँ पर, तो कुछ प्रॉपर्टीज होती हैं इवन और ऑड नंबर्स की, उन प्रॉपर्टीज को समझिएगा। सम और प्रोडक्ट, अगर किसी चीज का हम सम करते हैं, ठीक है, एडिशन करते हैं या मल्टीप्लिकेशन करते हैं, any number of even numbers is always even. आप करके देख सकते हैं। क्या बोल दिया मैंने यहाँ पे कि जब कोई दो इवन नंबर्स को, मैं यहाँ पे लिख देता हूं, जब कोई दो इवन नंबर्स को हम ऐड करेंगे या मल्टीप्लाई करेंगे वैल्यू हमेशा एक इवन नंबर आएगी। एग्जाम्पल दूं, आप खुद से लीजिए, फोर मल्टीप्लाइड विद टू या ten multiplied with twelve, answer हमेशा एक इवन वैल्यू आएगी मल्टीप्लीकेशन में। Two plus two four, seven plus three, तो सेवन प्लस थ्री ये हो गई ऑड वैल्यू, ठीक है। सेवन प्लस थ्री ये वैल्यू एक टेन दे रही है, इसके एग्जाम्पल नहीं लेते हम, लेते हैं एट प्लस टेन तो एटीन आया, तो एट प्लस टेन देखिएगा एट प्लस टेन, चाहे मैं प्लस कर लूं चाहे मैं मल्टीप्लाई कर लूं, हमेशा वैल्यू एक इवन वैल्यू आएगी। बात समझ आ रही है? तो बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है कॉम्पिटिटिव पॉइंट ऑफ व्यू से। Sum of odd number of odd numbers is odd. अगर हम कोई भी दो ऑड नंबर्स को सम करेंगे तो वैल्यू हमेशा एक ऑड नंबर आएगी। सम करेंगे मतलब यहाँ पे जैसे ऑड नंबर्स की मैं बात करूं तो यहाँ पे हम प्लस कर लेते हैं किसके साथ, three is an odd number, three is added with five, it will give you an eight. तो यहाँ पे एक्चुअली इवन आना चाहिए था, sum of even number of odd numbers. अच्छा यहाँ पे ये कह रहा है sum of odd number of odd numbers, sorry यहाँ पे ये कह रहा है कोई भी ऑड नंबर्स का अगर मैं सम करूं ऑड नंबर ऑफ टाइम्स, ठीक है, तो इसको हम क्लियर करते हैं। ये एग्जाम्पल यहाँ पे सही नहीं है, एग्जाम्पल मुझे देना चाहिए था sum of odd numbers of odd numbers is odd. मतलब जैसे मैं यहाँ पे ऑड नंबर्स ले लूँ तो मैं एक थ्री ले लेता हूँ, थ्री को अगर मैं ऐड करता हूँ किसके साथ, फाइव के साथ, और फाइव को अगर मैं ऐड करता हूँ किसके साथ, सेवन के साथ, तो आप देखेंगे कि three five seven odd number है, ठीक है। अब आपने ऐड किया, कितने नंबर्स को ऐड किया, तीन नंबर्स को ऐड किया, मतलब आपने odd number of times add किया। तो जब आप ऑड नंबर्स को odd number of times add करते हो तो वैल्यू हमेशा एक ऑड नंबर आएगी। देखो फिफ्टीन आ रहा है और फिफ्टीन भी एक ऑड नंबर है। ऑड नंबर मतलब वो नंबर्स जो कि टू से डिविजिबल ना हो। तो ये हमने यहाँ पे कर दिया three plus five plus seven. Clear है ये चीज? तो यही चीज मुझे आपको समझानी थी। Sum of even number of odd numbers is even. ये क्या कह रहा है, जब मैं किसी भी ऑड नंबर का, बहुत सारे ऑड नंबर ले लीजिए, देखिए three plus five plus seven plus nine और इवन नंबर ऑफ टाइम्स, मतलब मैंने देखिए एक दो तीन चार, फोर टाइम्स ऐड किया, मतलब फोर टाइम्स नहीं बोलूंगा मैं, यहाँ पे फोर नंबर्स को ऐड कर रहा हूं, तो even times even numbers add कर रहा हूं, मतलब even number of times add कर रहा हूं, एक दो तीन चार, चार एक इवन है, इनको ऐड करेंगे तो वैल्यू हमेशा एक इवन वैल्यू आएगी। करके देख लेते हैं, five plus three eight, eight plus eight sixteen, seventeen, seventeen plus seven is twenty four. तो यहाँ पे देखिए ये ट्वेंटी फोर क्या आया, इवन वैल्यू आ रही है।
ठीक है, ये सब ऑड वैल्यूज हैं, अपने आप में ये सब ऑड वैल्यूज हैं, ये भी ऑड है, ठीक है, ये भी ऑड है, ये भी ऑड है, ये भी ऑड है। क्लियर? और यहाँ पर अगर हम देखें तो ये सब फोर है, मतलब चार है। तो यही ये चीज बोल रहा है कि जब मैं सम करूँगा इवन नंबर का, मतलब एक दो तीन चार इवन नंबर्स, ठीक है, ऑड नंबर्स के लिए, ऑड नंबर्स अगर मैं लेता हूं तो यहां पर वैल्यू हमेशा एक इवन वैल्यू आएगी। लेकिन इसी की जगह यहां पे ये बोल रहा है कि अगर मैं यहां पर थ्री लेता हूं, जैसे तीन नंबर लेता हूं, तो तीन एक इवन वैल्यू, तीन एक ऑड वैल्यू है, और ऑड डिजिट्स को अगर मैं ऐड कर रहा हूं तो वैल्यू हमेशा एक ऑड वैल्यू आएगी। तो ये चीज ये एक्सप्लेन करना चाह रहा है टू और थर्ड पॉइंट से। फोर्थ पॉइंट में देखिए क्या बोल रहा है, product of an even number and odd number is even. Product, product मतलब मल्टीप्लिकेशन। जब भी मैं देखिए प्रोडक्ट दो जगह पे आया, एक तो वर्ड प्रोडक्ट यहाँ यूज हुआ है और एक वर्ड प्रोडक्ट यहाँ यूज हुआ है। ऊपर वाले प्रोडक्ट में क्या बोला था कि अगर इवन नंबर्स का मैं मल्टीप्लिकेशन करूँगा तो वैल्यू इवन आएगी, और यहाँ पे ये बोल रहा है अगर इवन नंबर को किसी ऑड नंबर के साथ मैं मल्टीप्लाई करूँगा तो भी वैल्यू हमेशा एक इवन वैल्यू आएगी। ये मैंने देखिए हाईलाइट के लिए बॉक्स बना दिया। तो आपके, आपकी कॉपी में नोट्स होने चाहिए, प्रॉपर्टीज हैं इवन और ऑड नंबर्स की, और इनका यूज कॉम्पिटिटिव एग्जाम में बहुत आता है, ठीक है। क्यों आता है सर? जब आप एमसीक्यू सॉल्व करेंगे ना, तो एमसीक्यू सॉल्व करते समय आपका आंसर फटाक से आ जाएगा। वैल्यू ऑड आएगी कि इवन आएगी, तो आप क्वेश्चन में देखेंगे कि दिया क्या है, किनको मैं ऐड कर रहा हूं, जिनको मैं ऐड कर रहा हूं वो कितने टाइम्स ऐड हो रहे हैं, मतलब कितने नंबर्स हैं जिनको मैं ऐड कर रहा हूं। तो ये दोनों प्रॉपर्टीज का यूज वहां पे आने वाला है। और नीचे वाली प्रॉपर्टी में मल्टीप्लीकेशन है इवन नंबर का ऑड नंबर के साथ। कोई भी एग्जाम्पल ले लीजिए, टू इंटू थ्री कर लीजिए, देखिए टू मल्टीप्लाइड विद थ्री करेंगे तो वैल्यू सिक्स आ रही है। Product of an even with odd will give you an even value. समझ आया कितना आसान है? तो यही चीज हम यहाँ पे एक्सप्लेन कर रहे थे। क्लियर? चलिए आगे देखिएगा, प्राइम नंबर्स किनको कहते हैं? तो प्राइम नंबर्स उन नंबर्स को बोला जाता है जिनमें फैक्टर्स से दो होते हैं। एक तो नंबर इटसेल्फ, जैसे मैं अगर टू की बात करूँ, मैं जैसे अगर थ्री की बात करूँ, मैं जैसे अगर फाइव की बात करूँ, मैं जैसे अगर सेवन की बात करूँ, तो ये वो नंबर्स हैं जिनके फैक्टर्स या तो वो नंबर खुद है या वन है। जैसे थ्री में थ्री इंटू वन, फाइव में फाइव इंटू वन, सेवन में सेवन इंटू वन। लेकिन अगर मैं बात करूँ नाइन की, तो नाइन के केस में क्या होगा? नाइन के केस में आप देखिए थ्री मल्टीप्लाई हो रहा है थ्री के साथ, ये मल्टीप्लाई हो रहा है वन के साथ।
कितने फैक्टर आए हैं, वो खुद तो नंबर है ही एक फैक्टर, वो अलग कहानी है, लेकिन उसको बनाने के लिए थ्री इंटू थ्री आया, तो ये एक गलत प्रोसेस हो गई। ठीक है, तो प्राइम नंबर्स हम किनको बोलते हैं? प्राइम नंबर्स हम उनको बोलते हैं जिनके दो ही फैक्टर होते हैं, एक तो वन और एक द नंबर इटसेल्फ। तो वही है आपकी डेफिनेशन। अब positive integer p is said to be a prime number. किसी भी p को, ये बोल रहा है आप किसी भी p को प्राइम नंबर बोल सकते हैं अगर उसमें वो नंबर खुद और वन उसके फैक्टर होगा। ठीक है, तो वन एंड पी अगर उसके फैक्टर हैं तो वो पी एक प्राइम नंबर है। ठीक है, that is a natural number which has exactly two different factors, जिसके दो डिफरेंट फैक्टर्स हैं, एक तो p itself and one is called a prime number. बड़ा आसान सा डेफिनेशन है। चलिए बोर्ड कर लेते हैं क्लियर, ठीक है, और मूव करते हैं आगे। नेक्स्ट क्या है इसको देखिएगा। अब अगर प्राइम नंबर्स हमने पढ़ लिया तो कंपोजिट नंबर्स भी पढ़ने पड़ेंगे। भाई प्राइम नंबर्स क्या थे अभी हमने पीछे समझे, प्राइम नंबर्स हर उन नंबर्स को कहते हैं जहां पे आपको दो फैक्टर्स मिलते हैं, वन और नंबर इटसेल्फ। अब अगर वन और नंबर इटसेल्फ के सिवा और कोई दूसरा भी फैक्टर है तो ऐसे नंबर्स को हम कंपोजिट नंबर्स कहते हैं। तो ये चीज़ आपको बहुत क्लियर होनी चाहिए कि कंपोजिट नंबर्स का मतलब क्या है। तो the natural numbers which have more than two factors, ऐसे नेचुरल नंबर्स जिनके दो से ज़्यादा फैक्टर्स हैं। जैसे मैं ऐसा बोलूं कि जैसे मैं अगर फोर की बात करूं तो फोर के अगर मैं फैक्टर्स देखूं तो वन तो है, ठीक है, टू है, फिर टू है और फिर यहां पर फोर है। तो यहां पे देखिए two into two is four, तो वन टू एंड फोर ये इसके फैक्टर्स हैं, किसके, फोर के। तो इस केस में हम कहेंगे क्योंकि फोर के दो से ज्यादा फैक्टर्स हैं, ठीक है, जैसे हम सिक्स की बात करें तो सिक्स के केस में हम क्या कहेंगे कि भैया वन तो है, इसके साथ में थ्री और टू भी इसका फैक्टर है, थ्री इंटू टू इज सिक्स और सिक्स इंटू वन इज सिक्स। तो यहाँ पे जब दो से ज्यादा फैक्टर्स निकलते हैं किसी नंबर के तो उनको कंपोजिट नंबर्स कहते हैं। चलिए आपको ध्यान रखना है, कुछ कंपोजिट नंबर जब आप पढ़ते हैं तो कुछ पॉइंट्स आपको रिमेंबर रखने हैं, ठीक है, आपको ध्यान रखना है, आपको याद रखना है, इसको आप अपनी कॉपी में नोट कर लीजिए। पहली चीज कि भाई जो फोर है, फोर सबसे छोटा कंपोजिट नंबर है। अब फोर सबसे छोटा कंपोजिट नंबर है मतलब क्या, तो अगर मैं बात करूं यहाँ पे one two three four five और फिर सिक्स, तो आप देखेंगे देखिए वन में सिर्फ वन ही आता है, two is a prime number, three is a prime number, फोर सबसे छोटा कंपोजिट नंबर है, तो सबसे छोटा the lowest composite number is four. Four में जो फैक्टर्स बनते हैं वो वन तो है ही है, इसी के साथ में टू भी है, इसी के साथ में एक टू और है, ठीक है। तो यहाँ पर कंपोजिट नंबर्स उनको कहते हैं जिसके दो से ज़्यादा फैक्टर्स होते हैं, तो फोर सबसे छोटा नंबर है जिसके दो से ज़्यादा फैक्टर्स होते हैं। क्लियर है? तो four is the least composite number, पहले पॉइंट आपकी कॉपी में होना चाहिए जब आप हेडिंग कंपोजिट नंबर लिखेंगे। चलिए, जितने भी इवन नंबर्स हैं दो को छोड़ के, ठीक है, वो सब कंपोजिट नंबर्स हैं, ठीक है। जितने भी इवन नंबर्स हैं, किसकी बात हो रही है? इवन नंबर्स की। अब इवन नंबर्स की कहानी अगर मैं आपको बताऊं तो ये देखिएगा टू, फोर, सिक्स, एट, टेन, ये सब इवन नंबर्स की कहानी चल रही है। तो टू को छोड़ के जितने इवन नंबर्स हैं ये सब कंपोजिट हैं। टू अपने आप में एक प्राइम नंबर है। क्लियर है? ये सब चीजें कॉम्पिटिटिव पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत अच्छे से क्लियर होनी चाहिए। One is neither prime nor composite. One अकेला एक ऐसा नंबर है जो कि ना प्राइम होता है ना ही कंपोजिट होता है। अब आपने क्या पढ़ा कि भाई जो प्राइम नहीं है वो कंपोजिट है, लेकिन वन अकेला ऐसा नंबर है, आप इसको अपनी कॉपी में नोट कर लीजिए, फोर और वन की कहानी, ठीक है। ये फोर टू वन देखते ही चीजें समझ आ जानी चाहिए। फोर सबसे छोटा कंपोजिट नंबर है, टू को छोड़ के जितने इवन नंबर हैं वो सब कंपोजिट नंबर्स हैं, और वन अकेला एक ऐसा नंबर है, ठीक है, जो कि प्राइम भी नहीं है और कंपोजिट भी नहीं है, ठीक है। आगे, any natural number greater than one, कोई भी नेचुरल नंबर अगर वन से बड़ा है, ठीक है, and that is not a composite is a prime number. अगर कोई भी नंबर वन से बड़ा है और अगर वो कंपोजिट नहीं है, जैसे वन से बड़ा टू है और टू कंपोजिट नहीं है तो वो प्राइम है, वन से बड़ा थ्री है, थ्री अगर कंपोजिट नहीं है तो वो प्राइम है, ठीक है। वन से बड़ा है फाइव, फाइव अगर कंपोजिट नहीं है तो वो प्राइम है। हर वो नंबर जो कंपोजिट नहीं है वो प्राइम होगा अगर वन से बड़ा है, ये चीज भी क्लियर रखिएगा, ठीक है। Every composite number has at least three factor, कम से कम मिनिमम तीन फैक्टर्स तो होते ही हैं, इसलिए तो दो से ज्यादा मतलब मिनिमम तीन फैक्टर होते हैं। सिंपल सा पॉइंट है जो आपको याद रखना है। तो आप देख रहे हैं first, second, third, fourth and fifth point हमने यहां कर लिया। Two is the only even prime number. Two अपने आप में एक अकेला इवन प्राइम नंबर है। इवन प्राइम नंबर बहुत क्लियर याद होना चाहिए कि इवन प्राइम नंबर का मतलब, प्राइम मतलब वो जिसके दो ही फैक्टर हैं, वन और नंबर इटसेल्फ, इवन उसको जो टू से डिविजिबल हो। तो अकेला टू ऐसा नंबर है जो इवन प्राइम नंबर है। ये सब कहानी आप नोट करते जाइए। मैं बॉक्स में देखिए टू को भी डाल रहा हूं, ठीक है। वन की बात की, टू की बात की, फोर की बात की, ठीक है।
आगे देखिएगा, we can divide the set of natural numbers into three disjoint set. क्या बोला है कि हम डिवाइड कर सकते हैं नेचुरल नंबर्स को तीन टुकड़ों में। वो तीन टुकड़े क्या हैं? तो एक तो वन हर किसी के साथ मल्टीप्लिकेशन में रहता ही है, मतलब कोई भी अगर आप नंबर लिखते हैं तो वहां वन का मल्टीप्लिकेशन है। उसके अंदर हर नेचुरल नंबर के अंदर एक फैक्टर प्राइम नंबर होगा, ठीक है, और एक फैक्टर कंपोजिट नंबर्स। तो हम लोग बेसिकली क्या है, किसी भी नेचुरल नंबर को तीन टुकड़ों में बांट के पढ़ सकते हैं कि भाई हर किसी का फैक्टर वन होता है, एक प्राइम नंबर्स होते हैं और कंपोजिट नंबर्स होते हैं। तो इस तरीके से आपको चीजें क्लियर होनी चाहिए। We can divide the set of natural numbers into three disjoint set which are one, prime numbers and composite numbers. Clear है? चलिए तो लास्ट स्लाइड पे मूव करते हैं। फाइनली टर्मिनोलॉजी में आप जब वर्ड प्राइम पढ़ते हैं तो प्राइम और कंपोजिट नंबर्स के आगे आपने छोटी क्लासेस में ये तीन शब्दों का अनुवाद समझा था, और वो तीन बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड हैं, बहुत इंपॉर्टेंट चीजें हैं जो तुम्हें आगे फ्यूचर तक याद होनी चाहिए। Twin prime, prime triplet and co prime. सबसे पहले मैं बात करता हूं ट्विन प्राइम की। अब ट्विन प्राइम का मतलब ये है कि दो ऐसे प्राइम नंबर जिनके बीच का डिफरेंस टू हो। क्या बोला मैंने? कोई दो ऐसे नंबर जिनके बीच का difference, prime numbers differing by two are called twin primes. इस चीज को अपनी कॉपी में नोट कर लीजिए। ये वर्ड ट्विन प्राइम का मतलब क्या होता है, प्राइम क्या होता है, बहुत क्लियर है। प्राइम उसको बोलते हैं जिसके दो फैक्टर होते हैं, one and the number itself. एक वर्ड है ट्विन प्राइम। ट्विन प्राइम का मतलब, जैसे हम एक छोटा सा एग्जाम्पल ले, हम एग्जाम्पल ले लेते हैं 17 एंड 15। आप देख रहे हैं, ठीक है। अब यहां पर ये क्या है, तो 17 तो प्राइम नंबर है, but 15 is not a prime number, कुछ और हमें लेना पड़ेगा, ठीक है। यहाँ पर हम एक एग्जाम्पल ले लेते हैं, 5 एंड 7 ले लेते हैं। चलिए, तो यहाँ पे आप देखेंगे 5 भी एक प्राइम नंबर है, 7 भी एक प्राइम नंबर है। इन दोनों प्राइम नंबर्स के बीच का जो डिफरेंस है, ये डिफरेंस अगर मैं करूंगा तो 7 माइनस 5 करने पे आंसर आएगा 2। ट्विन प्राइम कहते हैं जब डिफरेंस 2 निकलता है। एग्जाम्पल से समझ आ रहा है? ऐसे और पेयर्स निकालिए, मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए, ठीक है। अगर मैं प्राइम नंबर्स की बात करूं तो यहाँ पे देखिएगा 2 is the prime number, 3 is the prime number, 5 is the prime number, 7 is the prime number, then इसके बाद 8 9 10 11 is the prime number, 12 13 13 is the prime number, 11 और 13 भी ले सकते हैं आप। देखिए 13 माइनस 11 अगर मैं करता हूँ तो 13 माइनस 11 करने पे डिफरेंस 2 आ रहा है, तो डिफरेंस हमेशा 2 आना चाहिए। दो प्राइम नंबर्स का डिफरेंस अगर 2 आ रहा है तो मैं 11 और 13 को, 11 अकेले को प्राइम बोलूंगा, 13 अकेले को प्राइम बोलूंगा, लेकिन अगर 11 13 दिया है तो मैं कहूंगा ट्विन प्राइम है ये।
ये वर्ड क्लियर है? चलिए आगे समझिएगा। प्राइम ट्रिपलेट किसको कहते हैं? प्राइम ट्रिपलेट मतलब जब तीन प्राइम नंबर्स एक साथ एक ग्रुप में लिख दिए जाएं। एग्जाम्पल देख रहे हैं आप थ्री फाइव सेवन, ठीक है, मतलब the set of three consecutive word, consecutive मतलब का मतलब है लगातार। अभी मैंने पीछे बताया था कि प्राइम वर्ड ऑड वर्ड जो है इसके ऊपर बेस्ड मतलब इवन और ऑड के केस में मैंने बताया था, इस पे बेस्ड क्वेश्चंस आते हैं, ठीक है, और आपसे कहते हैं लगातार नंबर, आपको लगातार नंबर दे देंगे, तो वहां पे एक्चुअल में वर्ड कॉन्जिक्यूटिव ही बोलना चाह रहा था। तो कॉन्जिक्यूटिव का मतलब है लगातार नंबर। लगातार नंबर का मतलब इसकी कहीं मीनिंग लिख लीजिए अपनी कॉपी में अलग से। कॉन्जिक्यूटिव का मतलब होता है लगातार, one two three four five six लगातार, A B C D E F G H लगातार, ठीक है। तो जब कोई चीज रेगुलर लगातार चल रही है, बीच में कोई ब्रेक नहीं है, बीच में कोई गैप नहीं है, ठीक है, मैं बीच में से कहीं से काउंटिंग चालू कर दूं hundred, hundred and one, hundred two, hundred three, hundred four, hundred five, तो ये लगातार नंबर्स हैं, कॉन्जिक्यूटिव नंबर्स हैं। तो ये कह रहा है जब लगातार कॉन्जिक्यूटिव प्राइम नंबर्स लिखे हों तो उस समय हम प्राइम ट्रिपलेट कहते हैं, ठीक है। तो थ्री फाइव सेवन ये चीज आपको क्लियर होनी चाहिए। चलिए आगे देखिएगा, को प्राइम्स वर्ड कहाँ यूज होता है। तो को प्राइम का मतलब है every pair of two natural numbers having no common factor other than one is called co prime. क्या बोल दिया सर यहाँ पर, तो इस चीज को समझना, मैं थोड़ा सा बोर्ड क्लियर कर देता हूँ और आपको फिर समझाता हूँ बातें कि मैं यहाँ पे क्या बोलना चाह रहा हूँ। यहाँ पे मैं बोलना चाहता हूँ कि को प्राइम का मतलब है every pair of two natural numbers, ठीक है, कोई भी दो नेचुरल नंबर्स अगर आप लेते हैं, ठीक है, हैविंग नो कॉमन फैक्टर, जैसे मैं ले रहा हूं यहां पर फिफ्टीन और सिक्सटीन, ये दोनों नेचुरल नंबर है, और फिफ्टीन के अगर मैं फैक्टर्स निकालता हूं, देखिएगा फिफ्टीन का फैक्टर एक तो वन आएगा, एक थ्री आएगा, एक फाइव आएगा, ठीक है, one into three is three, three into five is fifteen, ठीक है। और अगर मैं सिक्सटीन के केस की बात करता हूं तो वन आएगा, ठीक है, टू आएगा, ठीक है, फोर आएगा, ठीक है। तो यहां पर देखिएगा फैक्टर टू है, फैक्टर फोर है, फोर इंटू फोर इज सिक्सटीन, ठीक है, एक टू भी है, two into two into two into two, ठीक है। तो इस तरीके से वन टू फोर आप देख रहे हैं, इन दोनों में कॉमन कुछ भी नहीं है अदर देन वन। जब आप कोई दो ऐसे नेचुरल नंबर लेते हैं, पेयर लेते हैं फिफ्टीन और सिक्सटीन, जब इनमें कोई भी कॉमन फैक्टर ना निकले अदर देन वन, तो इस केस में हम कहते हैं ये को प्राइम नंबर्स हैं। Every pair of two natural numbers having no common factor other than one is called co prime. इस केस में हम कहेंगे कि फिफ्टीन और सिक्सटीन जो है ये को प्राइम है।
वैसे देखा जाए तो 15 प्राइम नहीं है, 16 प्राइम नहीं है, लेकिन पेयर जब साथ में लिया जाता है, को मतलब दो, ठीक है, साथ में, तो यहाँ पर every pair of two natural numbers having no common factor other than one is called co prime. ये चीज थी सारी टर्मिनोलॉजी जो मुझे लगता है आपको competitive exam point of view से पहला चैप्टर number system में याद रखनी चाहिए। क्लियर है? अब आपके मन में सवाल है कि सर कैसे हम इस चीज को विदाउट एनी एडवर्टाइजमेंट कहाँ पे वॉच कर सकते हैं, तो इसके लिए चलिए मैं आपको समझा देता हूं। आप आ जाइए हमारी वेबसाइट पे। अब हमारी वेबसाइट है magnet brains डॉट कॉम, ठीक है। या तो इस पे आके आप विदाउट एनी एडवर्टाइजमेंट हमारी सारी वीडियोस को वॉच कर सकते हैं, या सबसे आसान तरीका बताऊं कि आप अगर यूट्यूब चैनल वॉच कर रहे हैं तो यूट्यूब चैनल पे आप सर्च करिए magnet brains IIT JEE and NEET, ठीक है, IIT JEE NEET. अगर आप इस चैनल को सर्च करते हैं तो हमारा जो मेन चैनल है वो है Magnet Brains. दूसरा चैनल जिस पे आप ये वीडियोस वॉच कर रहे हैं और आपको अगर तैयारी करनी है आईआईटी Foundation के लिए तो आपको वहां पे सर्च करना है IIT JEE NEET, Magnet Brains IIT JEE NEET. इतना आसान है आपको यूट्यूब पे सर्च करना और वहां पे आपको एक अरेंज मैनर में वीडियोस इजीली अवेलेबल है। अब जैसे आप Foundation की वीडियोस देखना चाह रहे हैं तो डेफिनेटली आप आइए वेबसाइट पे, वेबसाइट पे आप इजीली वीडियोस को आराम से वॉच कर सकते हैं। चलिए तो मिलते हैं एक नए टॉपिक में, नए वीडियो में। तब तक के लिए मैं आपसे एक छोटी सी हेल्प चाहूंगा। वो हेल्प ये कि आप जल्दी से वीडियो को एक लाइक they दीजिए, क्योंकि आपके ही लाइक से टीचर होते हैं मोटिवेट। और इसी के साथ में चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। आप बेल आइकन जल्दी से दबा दीजिए, क्योंकि Magnet Brains के प्लेटफॉर्म पे, मतलब Magnet Brains IIT JEE NEET platform पे अब डेली वीडियोस अपलोड हो रही हैं। पहले Foundation की वीडियोस आपको मिले और आप अगर हैं एट्थ, नाइन्थ और टेंथ क्लास में तो अभी से ही आप तैयारी चालू कर दीजिए। ये चीज हम बस आपसे छोटी सी उम्मीद रखते हैं। उम्मीद ये कि आप जरूर चैनल को सब्सक्राइब करिए। सब्सक्राइब करने के बाद वीडियोस आप तक पहले पहुंचे, आप जो वीडियो वॉच कर रहे हैं उसको आप लाइक करें और साथ में आप अपने दोस्तों को, अपने से छोटे, आपके रिलेशन में या आपके पहचान में कहीं पे भी वो बच्चे हैं जिनका सपना डॉक्टर और इंजीनियर बनने का है, उन तक इन लिंक्स को आप शेयर करते रहेंगे। चलिए ध्यान रखिएगा अपना, मिलते हैं नए टॉपिक में, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।